Hello friends, welcome to my YouTube channel DP Educare. दोस्तों, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं 21 दिसंबर का करंट अफेयर्स के, और आप लोग नोट्स बनाते रहिए। मैं बार-बार इसलिए कह रहा हूँ कि आप लोग कहीं ढीले ना पड़ जाएं, लेकिन आप लोग हाथ से लिखेंगे तो आपको बहुत जल्दी याद होगा और हर चीज़ आपको समझ में आएगी, ठीक है। क्योंकि अपनी जो हैंड राइटिंग होती है वो अपने को ही समझ में आती है, ठीक है। भले ही आपके पास पीडीएफ का प्रिंट आउट हो या किसी का लिखा हुआ नोट्स हो, लेकिन जब तक आप अपनी राइटिंग उसको लिख करके याद नहीं करेंगे तब तक वो याद नहीं होता है, ठीक है। इस और पढ़ने में मज़ा भी नहीं आता है। इसलिए अपने हाथ से इसको अपनी हैंड राइटिंग में नोट्स अवश्य बनाइए। रोज़ पंद्रह बीस मिनट का आधे घंटे का समय निकालिए और इसको लिखिए आप, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। ग्रेफीन पाउडर प्लांट, ये टाटा स्टील की सहायक कंपनी है आई एस डब्ल्यू पी, ये तार कंपनी है, ने भारत में पहला ग्रेफीन पाउडर प्लांट लगाया है। इस पाउडर के प्रयोग से लोहे या स्टील में जंग नहीं लगेगा। ध्यान रखिएगा, जो ये पाउडर का प्लांट लगेगा इस पाउडर से लोहे या स्टील में जंग नहीं लगेगा और लंबे समय तक ये मजबूत रह पाएगा। ग्रेफीन एक परमाणु के बराबर पतली झिल्ली होती है। इसमें कार्बन बहुत ही सघन होते हैं, जो कार्बन के परमाणु होते हैं बहुत ही नज़दीक होते हैं, बहुत घने होते हैं। I S W P का फुल फॉर्म है Indian steel and wire product. यह टाटा की सहायक कंपनी है, ठीक है। तो ग्रेफीन अगर प्रश्न आए करंट अफेयर्स का कि ग्रेफीन, ग्रेफीन पावर, पाउडर प्लांट किस कंपनी द्वारा लगाया जा रहा है, तो ये आपकी है ये आई एस डब्ल्यू पी, ठीक है, और ये टाटा स्टील की सहायक कंपनी है। नेक्स्ट है पहला मेगा चमड़ा उद्योग पार्क। तो ये भारत का पहला मेगा चमड़ा उद्योग पार्क कानपुर में स्थापित किया जाएगा, ठीक है, कानपुर में। और कानपुर के रमईपुर गांव में, कानपुर के पास एक रमईपुर गांव है लगता हुआ, वहां पर 5,850 करोड़ रुपए के निवेश से मेगा लेदर पार्क स्थापित किया जाएगा। मतलब मेगा मतलब बहुत बड़ा लेदर का पार्क, चूँकि कानपुर में और उन्नाव में चमड़े का काम बहुत होता ही है, तो वहाँ पर ये मेगा लेदर पार्क स्थापित किया जाएगा। यह park mega leather cluster project का हिस्सा है जो 50,000 लोगों के लिए प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रोजगार उत्पन्न करेगा, ठीक है। उत्तर प्रदेश इसी के साथ लेदर पार्क स्थापित करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है, ठीक है। तो ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। कानपुर के रमईपुर में ये गांव है, एक जगह है, कस्बा है, तो वहाँ पर इसको लगाया जाएगा। अब तो खैर रमईपुर जो है कानपुर में मिल गया है लगभग।
चलिए अगला है बीस हजार लीटर मुफ्त जल योजना, ये तेलंगाना राज्य के द्वारा प्रारंभ इसको किया गया है। इस योजना के तहत गाँव के लोगों को घर घर तक मुफ्त पानी उपलब्ध कराया जाएगा। तेलंगाना के कई ग्रामीण इलाकों में आज भी लोगों को पीने का पानी लेने में कई किलोमीटर दूर जाना पड़ता है। इसे देखते हुए सरकार ने योजना चलाई है। तो बीस हज़ार लीटर ये, ये मुफ्त जल मिलेगा। ये मुफ्त नहीं, ये मुफ्त जल है, मुफ्त, ठीक है, मुफ्त जल मिलेगा। तेलंगाना राज्य की स्थापना 2 जून 2014 को हुई थी। एक बार ये पीसीएस में प्रश्न पूछा गया था कि तेलंगाना राज्य की स्थापना कब हुई थी, ठीक है, तो 2 जून 2014। विश्व अल्पसंख्यक अधिकार दिवस ये 18 दिसंबर को मनाया गया है और ये भारत के राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग ने इसको मनाया है 18 दिसंबर को, ठीक है। भारत में मुस्लिम, ईसाई, सिख, बौद्ध, पारसी और जैन को अल्पसंख्यक का दर्जा प्राप्त है, ठीक है, यानी कि छह धर्म हमारे यहाँ हैं वो अल्पसंख्यक हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 29, 30 और 350 ए तथा 350 बी में अल्पसंख्यक शब्द का प्रयोग किया गया है, लेकिन इसकी परिभाषा नहीं दी गई है, ठीक है। आपने संविधान पढ़ा होगा तो आपको पता होगा। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग का गठन उन्नीस सौ बानवे के अधिनियम के तहत किया गया था। संयुक्त राष्ट्र ने 18 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को धार्मिक या भाषाई राष्ट्रीय अथवा जातीय अल्पसंख्यकों से संबंधित व्यक्ति के अधिकारों पर वक्तव्य को अपनाया है। तो ये आपका 18 दिसंबर को हो गया विश्व अल्पसंख्यक अधिकार दिवस। नेपाल की संसद को भंग कर दिया गया है। नेपाल की संसद का नाम राष्ट्रीय पंचायत है। नेपाल की कैबिनेट ने संसद को भंग कर दिया है। नेपाल की राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी ने इस प्रस्ताव को स्वीकार भी कर लिया है। नेपाल की संसद को संविधान के अनुच्छेद यानी कि वहाँ के संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर और पचासी के तहत भंग किया जाता है, ठीक है। हो सकता है कभी पूछ दे कि नेपाल के संविधान के अनुसार वहाँ की संसद को किस अनुच्छेद के तहत भंग किया जा सकता है, तो 76 और 85। नेपाल भारत में पाँच राज्यों को छूता है, यानी कि पाँच भारतीय राज्यों की सीमा नेपाल से मिलती है। उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम, ठीक है। नेक्स्ट है ब्रांड इंडिया। भारत सरकार ने देश में निर्मित उत्पादों की गुणवत्ता को बढ़ावा देने के लिए ब्रांड इंडिया मिशन की शुरुआत की है, ठीक है। ब्रांड इंडिया मिशन की शुरुआत की भारत सरकार ने। ब्रांड इंडिया पहल के तहत भारतीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों उपभोक्ताओं को भारत से बनने वाले उत्पादों के बारे में शिक्षित किया जाएगा। यह मिशन भारत को अपने नेतृत्व की स्थिति और गुणवत्ता के प्रति अपनी प्रतिबद्धता को प्रदर्शित करने में मदद करेगा। तो ये हो गया। अब कुछ महत्वपूर्ण तथ्य हम लोग देख लेते हैं।
प्रेगनेंसी बाइबल पुस्तक किसने लिखी है? करीना कपूर खान ने लिखा है इसको, ठीक है। प्रेगनेंसी बाइबल का ये करीना कपूर खान जो कि भारतीय फिल्म अभिनेत्री हैं, इन्होंने इस पुस्तक को लिखा है। Vajpayee the year that change India, ये किसने लिखी है? ये शक्ति सिन्हा ने लिखी है। Vajpayee the year that change India पुस्तक शक्ति सिन्हा ने लिखी है। अंतर्राष्ट्रीय मानव एकजुटता दिवस ये 20 दिसंबर को मनाया गया। अमर सिंह कॉलेज ने यूनेस्को पुरस्कार 2020 जीता है, ये श्रीनगर में स्थित है। निजी सुरक्षा क्षेत्र में योगदान के लिए डॉक्टर बी आर कुमार को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया है। लियोनेल मेसी ने सबसे ज़्यादा गोल करके ब्राज़ील के महान फुटबॉलर पेले के 643 गोल के रिकॉर्ड की बराबरी कर ली है, ठीक है। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट कुछ फैक्ट थे जिनको आपको देखना होगा। इस तरीके से ये आपका आज का करंट अफेयर्स यानी कि 21 दिसंबर का समाप्त होता है, ठीक है। और विधानसभा के लिए सीरीज प्रारंभ हो चुकी है। यदि आप लोग ज्वाइन करना चाहते हैं, ठीक है, उसको देना चाहते हैं, अपनी पढ़ाई की जांच करना चाहते हैं कि हमारी जो तैयारी कैसी है, समीक्षा अधिकारी के लिए या सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए, या जो भी अपन निजी सचिव हैं या जो अन्य पदों के लिए आपने फॉर्म अप्लाई किया है, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। Six three nine three three five zero seven six nine इस नंबर पर आप ज्वाइन लिख करके व्हाट्सएप कर सकते हैं। नंबर आपका है six three nine three three five zero seven six nine, ठीक है। ये नंबर इस पर लिख करके आप ज्वाइन ज्वाइन लिखिए और भेज दीजिए, व्हाट्सएप कर दीजिए, जहाँ पर आपको पूरी प्रक्रिया बताई जाएगी कैसे आपको ग्रुप में जोड़ लिया जाएगा और आपको नियमित रूप से सीरीज मिलना प्रारंभ हो जाएगी। नमस्कार, धन्यवाद।